हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना YouTube चैनल Ab Padhega India में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए Bihar daroga mains का प्रैक्टिस सेट नंबर फाइव। अभी तक चार प्रैक्टिस सेट ऑलरेडी अपलोड कर दिया गया है। अभी तक अगर आप नहीं देखें तो आप जाके वीडियो के प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। ये platform के volume 2 का प्रैक्टिस सेट चलाया जा रहा है, जो आपके आने वाले एग्जाम, जो Bihar daroga का मेंस एग्जाम होने वाला है, उसके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। साथ ही साथ मैं आप लोगों को एक और चीज़ बताता हूं कि आप इसे वीडियो से देखने से पहले आप वीडियो के दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक से जाके pdf डाउनलोड कीजिएगा, खुद से अटेम्प्ट कीजिएगा, उसके बाद आप वीडियो देखिएगा और उससे मैच करके आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपका कितना मार्क्स आ रहा है। जब आप जितना ज़्यादा दिन पे दिन अपने में इंप्रूवमेंट कीजिएगा, आज कुछ मार्क्स आया, कल कुछ मार्क्स आया, उतना ही ज़्यादा आपका, आपके चांसेस कंफर्म होते हैं एग्जाम में क्वालिफाई होने के। तो आइए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर अभी तक आप हमारे चैनल पे नए जुड़े हैं या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। आइए तो शुरू करते हैं। हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो है कि चित्र खींचने में जिस धातु के हैलाइड का प्रयोग होता है वह कौन सी धातु है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा चांदी। चांदी का उपयोग किया जाता है। देखिए चांदी धातु का हैलाइड जो होता है उसको बोला जाता है सिल्वर क्लोराइड। ठीक है, क्या बोला जाता है? सिल्वर क्लोराइड, मतलब कि AgCl। और ये क्या है? AgCl जो है एक अकार्बनिक यौगिक है। अगर हम बात चांदी की कर लेते हैं तो चांदी का एटॉमिक नंबर कितना होता है? 47। अगर तांबा की बात करते हैं तो तांबा का एटॉमिक नंबर होता है 29, सोडियम का एटॉमिक नंबर होता है 11 और कैल्शियम का एटॉमिक नंबर होता है 20। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, हृदय रोगियों को अधिक मात्रा में नहीं लेना चाहिए। तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि बसा। बसा जो है उसे अधिक मात्रा में नहीं लेना चाहिए। देखिए जो संतृप्त बसा होता है वो हमारे शरीर में कोलेस्ट्रॉल में परिवर्तित हो जाता है और जो हृदय विकार के लिए वही तो जिम्मेदार होता है, इसलिए हृदय रोगियों को बसा जो होगा वो अधिक मात्रा में नहीं लेना चाहिए। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, सीसा संचायकों में प्रयुक्त अम्ल होता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C, H two S O four. H two S O four होता क्या है, जिसको हम लोग बोलते हैं सल्फ्यूरिक एसिड। ठीक है, क्या बोलते हैं? Sulphuric acid. एक चीज और याद रखिएगा एच टू एस ओ फोर से कि एच टू एस ओ फोर को रसायनों का राजा भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? रसायनों का राजा। अगर और ऑप्शंस की बात कर लेते हैं एच सी एल को, तो एच सी एल होता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड, इसको बोला जाता है म्यूरिएटिक अम्ल। ठीक है, म्यूरिएटिक अम्ल बोला जाता है। अगर हम बात एच एन ओ थ्री की करते हैं तो एच एन ओ थ्री होता है nitric acid, C H three C double O H होता है एसिटिक एसिड। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा question number fourth. Question number fourth कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसमें कोबाल्ट होता है? तो कोबाल्ट होता है बी ट्वेल्व में, तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। बी ट्वेल्व से एक और चीज याद रखिएगा कि बी ट्वेल्व की कमी से रक्त क्षीणत रोग होता है, जिसको हम लोग इंग्लिश में एनीमिया कहते हैं। एनीमिया रोग भी होता है विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से। अगर हम यहीं पे विटामिन बी ट्वेल्व की रासायनिक नाम की बात करते हैं तो विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम जो होता है वो होता है साइनोकोबालामिन। ठीक है, साइनोकोबालामिन होता है विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम। विटामिन सी की अगर बात करते हैं तो विटामिन सी का रासायनिक नाम हो जाएगा एस्कॉर्बिक अम्ल, और इसकी कमी से सबको पता है कि स्कर्वी रोग होता है। हेमोग्लोबिन की अगर बात करते हैं तो हेमोग्लोबिन रक्त में ऑक्सीजन का वाहक होता है। क्लोरोफिल की अगर बात करते हैं तो क्लोरोफिल एक प्रकार का एक पादप होता है जिसके कारण पत्तियों का रंग हरा होता है। अगला क्वेश्चन है question number fifth. Question number fifth कह रहा है कि मनुष्य के लिए अति आवश्यक पोषक तत्व कौन सा है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी वसा, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और खनिज जो है ये सब मनुष्य के लिए अति आवश्यक पोषक तत्व है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, सबसे बड़ा इलेक्ट्रोनेगेटिव तत्व कौन सा है? तो सबसे बड़ा जो इलेक्ट्रोनेगेटिव तत्व होता है वो होता है फ्लोरीन। ठीक है, मैं आप लोगों को पिछले वीडियो में भी ये चीज कहा हूं कि आपको हर एक एग्जाम में पीरियोडिक टेबल से एक दो क्वेश्चन देखने के लिए मिल जाएंगे। तो आप पीरियोडिक टेबल का कौन सा लीस्ट रिएक्टिव है, कौन ज़्यादा रिएक्टिव है, ये सब चीज़ चीज़ आप लोग देख लीजिएगा एक बार। देखिए, अगर हम इलेक्ट्रोनेगेटिव की बात करते हैं, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की बात करते हैं, तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का मतलब होता है विद्युत ऋणात्मकता। मतलब कि किसी परमाणु का एक एक ऐसा रासायनिक गुण जो ये दर्शाता है कि वह परमाणु किसी सहसंयोजिक आबंध में इलेक्ट्रॉनों को आकर्षित करने में कितना सक्षम है, यही उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी या विद्युत ऋणात्मकता कहलाती है। देखिए, अगर हम आवर्त सारणी की बात करते हैं, पीरियोडिक टेबल की बात करते हैं, तो ऊपर से नीचे अगर हम बढ़ते हैं तो विद्युत ऋणात्मकता घटती है और बाएं से दाएं जाएंगे तो विद्युत ऋणात्मकता क्या होगी, बढ़ेगी। क्लियर है। अगर हम बात यहाँ पे फ्लोरीन की कर लेते हैं तो फ्लोरीन का एटॉमिक नंबर होता है नाइन। अगला क्वेश्चन है question number seven. Question number seven कह रहा है कि जब विद्युत धारा की समान मात्रा में भिन्न भिन्न इलेक्ट्रोलाइट्स के घोल से गुजरती है तो इलेक्ट्रोड्स पर जमी मात्रा किसके अनुपात में होती है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा समान वजन के अनुपात में, यानी ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eight. Question number eight कह रहा है कि एक के ऊपर एक रखी गई सीसा की दो प्लेटें जिनके बीच में पानी है आसानी से अलग नहीं किया जा सकता, जिसका कारण क्या है? तो इसका एक ही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी सतही तनाव, जिसको हम लोग पृष्ठ तनाव भी कहते हैं। एक चीज और याद रखिएगा, पृष्ठ तनाव का मात्रक क्या होगा? मात्रक जो होगा वो होगा न्यूटन पर मीटर। क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि सुबह के समय यदि हवा में धुआं अधिक हो तो कोहरा भी अधिक होता है, क्योंकि? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि वायु में मौजूद जल वाष्प धुएं के कणों पर जमा होती है। क्लियर है? कोहरा से एक चीज याद रखिएगा, कोहरा भी क्या है, एक कोलाइड का ही एक प्रकार है। ठीक है, कोलाइड आप लोग नाम पढ़े ही होंगे, तो ये कोहरा भी है जो क्या है, कोलाइड का एक प्रकार है। अगला क्वेश्चन है question number ten. Question number ten कह रहा है एंजाइम निम्न प्रकृति के पदार्थों से बना होता है। तो एंजाइम किससे बना होता है? प्रोटीन के प्रवृत्ति के पदार्थों से बना हुआ होता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। देखिए अब बात करते हैं एंजाइम की। एंजाइम आखिर होता क्या है? एंजाइम क्या है? एक प्रकार का एक जैविक उत्प्रेरक होता है जो जैव रासायनिक अभिक्रिया की दर को बढ़ा देता है। अर्थात प्रोटीन प्रकृति के एक ऐसे कार्बनिक पदार्थ हैं जो जीवित कोशिकाओं में उत्प्रेरक का कार्य करते हैं। एंजाइम शब्द से एक और चीज याद रखिएगा कि एंजाइम शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? कुहने ने किया था। नाम याद रखिएगा, कुहने ने किया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है question number eleven. Question number eleven कह रहा है कि वनों का प्रबंधन एवं रख रखाव का विज्ञान है। तो वनों का प्रबंधन एवं रख रखाव के विज्ञान को सिल्वीकल्चर कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। यहीं पे अगर और ऑप्शंस की बात कर लेते हैं तो पीसीकल्चर के क्या होता है? मत्स्य पालन को पीसीकल्चर कहते हैं। ठीक है, मत्स्य पालन को क्या बोलते हैं? पीसीकल्चर बोलते हैं। और सेरीकल्चर किसको बोलते हैं? अगर सेरीकल्चर की बात करते हैं तो सेरीकल्चर बोलते हैं रेशम के कीटों के अध्ययन को। ठीक है, रेशम के कीटों के अध्ययन को सेरीकल्चर बोलते हैं। और अगर एपीकल्चर की बात करते हैं तो मधुमक्खियों के पालन के अध्ययन को एपीकल्चर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twelve. Question number twelve कह रहा है कि निम्न में से कौन सा क्रम तीन धातुओं की क्रियाशीलता को सही रूप में दर्शाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, देखिए अगर हम क्रियाशील को अगर दर्शाएं तो सबसे पहले के होगा, फिर एन ए, फिर सी ए, फिर एम जी, फिर ए एल, फिर जेड एन, उसके बाद एफ ई, फिर पी बी, फिर एच, फिर कॉपर सी यू, फिर एच जी, ए जी और ए यू. सबसे लास्ट में ए यू होगा जो कि सोना होगा, वो सबसे कम रिएक्टिव होता है। ये हमने डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखा है, घटती क्रियाशीलता के फॉर्म में इसको हमने लिख दिया है। ठीक है, पोटेशियम से याद रखिएगा कि पोटेशियम जो होगा वो सबसे क्रियाशील धातु होगा और सोना जो होगा वो सबसे कम अभिक्रियाशील धातु होगा। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है question number thirteen. Question number thirteen कह रहा है कि ब्लीचिंग पाउडर के लिए निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यह रंग का अवकरण करके पदार्थ को रंगहीन कर देता है ब्लीचिंग पाउडर। ठीक है, ब्लीचिंग पाउडर की अगर बात करते हैं तो वो होता है C A O C L two, यही तो होता है ब्लीचिंग पाउडर। ठीक है, साथ ही साथ याद रखिएगा इसे और क्या कहा जाता है, कैल्शियम हाइपोक्लोराइड कहा जाता है। ठीक है, ये रासायनिक नेम से क्लियर ही हो रहा होगा, केमिकल नेम से, कि इसे क्या बोला जाता है, कैल्शियम हाइपोक्लोराइड बोला जाता है। साथ ही साथ एक और चीज याद रखिएगा कि जल के शुद्धिकरण हेतु भी ब्लीचिंग पाउडर का प्रयोग किया जाता है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 14। क्वेश्चन नंबर 14 है कि निम्न में से कौन सा समीकरण रेडॉक्स अभिक्रिया को प्रदर्शित नहीं करता है। देखिए सबसे पहले बात कर लेते हैं रेडॉक्स अभिक्रिया की कि रेडॉक्स अभिक्रिया होता क्या है। तो जब रेडॉक्स अभिक्रिया का सिंपल सा मतलब होता है कि कोई रासायनिक अभिक्रिया जिसमें कि ऑक्सीकरण तथा अवकरण की क्रियाएं साथ साथ होती हैं, मतलब कहने का सिंपल सा मतलब है कि एक पदार्थ इलेक्ट्रॉन का त्याग करता है तो दूसरा उसे ग्रहण करता है, ऐसी अभिक्रिया को ही क्या बोला जाता है, रेडॉक्स अभिक्रिया कहा जाता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B, H two S plus C L two two H C L plus S. ये दे के और मतलब एक इलेक्ट्रॉन लेके नहीं बन रहा है, इसलिए ये जो होगा बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15। क्वेश्चन नंबर 15 कह रहा है कि निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, स्टील में कास्ट लोहे की अपेक्षा अधिक कार्बन होता है, यही सही नहीं है। क्यों? देखिए स्टील की अगर हम बात करते हैं तो स्टील जो होता है वो लोहा और कार्बन का मिश्र धातु होता है। ठीक है, और स्टील को जंग रेधु बनाते होते हुए मतलब जंग से लड़ने के लिए जंग रोधी बनाने हेतु उसमें स्टेनलेस स्टील के निर्माण में हम लोग क्या करते हैं, निकल और क्रोमियम को मिलाते हैं। ठीक है, और कार्बन की प्रतिशतता बढ़ाते हैं स्टील की कठोरता बढ़ाने के लिए। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 कह रहा है कि निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है। तो SO2 में सल्फर की वैलेंसी 6 होती है, सही है। सोडियम अणु में सबसे बाहरी ऑर्बिट में एक इलेक्ट्रॉन है, सही है। एक ही अणु के आइसोटोपों की संख्या समान होती है, बिल्कुल सही है। क्लोरीन में अणु में इलेक्ट्रोवालेंट बॉन्ड होता है, ये गलत है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही हो जाएगा। देखिए सिंपल से अगर बात करते हैं कि जब इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण के कारण बंधन का निर्माण होता है तो उसे वैद्युत संयोजिक बंधन कहते हैं। और SO2 में क्या होता है, यही जो वैद्युत संयोजिक बंधन होता है, इलेक्ट्रोवैलेंट बॉन्ड नहीं होता है। क्लियर है? क्लोरीन के अणु में कौन सा बंधन होता है, सहसंयोजिक बंधक होता है, सहसंयोजिक बंधक होता है। इलेक्ट्रोवैलेंट बॉन्ड क्या होता है, विद्युत संयोजी। ठीक है, विद्युत संयोजिक बंधन को। लेकिन क्लोरीन की अगर बात करते हैं तो क्लोरीन में के अणु में क्या होता है, सहसंयोजिक बंधन होता है। क्लियर है? चलिए क्लियर है। अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 17। क्वेश्चन नंबर 17 कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसकी विशिष्ट ऊष्मा अधिकतम होती है। विशिष्ट ऊष्मा का मतलब पता ही होगा आप लोगों को, कह, क्या कहते हैं, स्पेसिफिक हीट कहते हैं। ठीक है, मतलब कहने का मतलब कि किसी पदार्थ में एकांक द्रव्यमान के ताप को एकांक में बढ़ाने हेतु आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को ही हम लोग क्या बोलते हैं, विशिष्ट ऊष्मा कहते हैं। क्लियर है? विशिष्ट ऊष्मा से एक चीज और याद रखिएगा, इसे कैपिटल सी से डिनोट किया जाता है। और एक चीज और याद रखिएगा कि जल की जो विशिष्ट धारिता होती है वो बयालीस सौ जूल पर केजी केल्विन होता है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी पानी। पानी का ही सबसे अधिकतम होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 कह रहा है कि स्थिर जल में पत्थर गिरने पर उत्पन्न तरंगे हैं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, अनुप्रस्थ प्रगामी तरंगे होती हैं। देखिए अनुप्रस्थ तरंगे होता क्या है, वो तरंगे जिसके माध्यम से कण तरंग संचरण की दिशा के लंब लंबवत मतलब कंपन करते हैं, उसे ही हम लोग क्या बोलते हैं, अनुप्रस्थ तरंग कहते हैं। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 कह रहा है कि वस्तु से छोटा वास्तविक तथा उल्टा बीम उत्तल लेंस द्वारा बनता है, जबकि वस्तु स्थिति कब बनती है, जब वस्तु स्थिति अनंत और 2f के बीच में होगा तब बनेगा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा अनंत तथा 2f के बीच में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 20। क्वेश्चन नंबर 20 कह रहा है कि श्वेत प्रकाश में सात रंग होते हैं, इस तथ्य की खोज निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक ने की थी? तो किसने किया था? न्यूटन ने किया था। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। एक चीज और याद रखिएगा कि न्यूटन के अनुसार प्रकाश क्या था? प्रकाश एक कण था न्यूटन के अकॉर्डिंग, अकॉर्डिंग टू न्यूटन प्रकाश क्या था? एक कण था। लेकिन अकॉर्डिंग टू हाइगेंस, हाइगेंस के अनुसार प्रकाश क्या था? एक तरंग था। ठीक है, तो एक चीज, ये दोनों चीज याद रखिएगा कि न्यूटन के अकॉर्डिंग कण था और हाइगेंस के अकॉर्डिंग क्या था? एक प्रकाश एक तरह का तरंग था। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 21। क्वेश्चन नंबर 21 कह रहा है कि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का विद्रोह 10 मई को सबसे पहले कहां भड़क उठा था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा मेरठ, जो कि यूपी में है। ठीक है, मेरठ से भड़क उठा था। देखिए अगर हम लोग अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की बात करते हैं तो क्या हुआ था कि मंगल पांडे को 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को फांसी दे दी गई थी। ठीक है, 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को फांसी दे दिया गया था। देखिए हुआ क्या था कि अठारह सौ सत्तावन में जो 34वीं इन्फेंट्री था, ये भी याद रखिएगा, 34वीं इन्फेंट्री का ये जवान था मंगल पांडे, इसी के बगावत के साथ प्रारंभ हुआ था। उनने जो कारतूस था, कारतूस में चमड़े का प्रयोग किया जाता था, उसको इनने यूज करने से मना कर दिया था। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22। क्वेश्चन नंबर 22 कह रहा है कि हड़प्पा स्थित है। देखिए हड़प्पा, ये क्वेश्चन बहुत बार लोग गलत कर देते हैं क्योंकि हड़प्पा का नाम है सिंधु घाटी सभ्यता। ठीक है, तो सिंधु घाटी सभ्यता तो लोग इसका आंसर बना देंगे कि सिंधु घाटी के किनारे स्थित है। नहीं, एक्चुअली हड़प्पा और मोहनजोदड़ो जो है वो दोनों को कनेक्ट करता है सिंधु नदी। ठीक है, हड़प्पा अगर की बात करते हैं तो हड़प्पा रावी नदी पर स्थित है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अभी अगर तत्कालीन पोजीशन की बात करते हैं तो हड़प्पा अभी पाकिस्तान में है और पाकिस्तान के सिंध प्रांत में मोंटगोमरी जिला में स्थित है। ठीक है, पाकिस्तान के सिंध प्रांत के मोंटगोमरी जिला में स्थित है। हड़प्पा से एक और चीज याद रखिएगा कि हड़प्पा का उत्खनन जो करवाए थे वो उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में राय बहादुर दयाराम साहनी के द्वारा करवाया गया था। ठीक है, एक चीज और याद रखिएगा जो बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है कि स्वास्तिक चिन्ह का प्रमाण कहाँ से मिला है, तो यही हड़प्पा से ही हमें स्वास्तिक चिन्ह का प्रमाण मिला है जो हम लोग ऐसे बनाते हैं पूजा में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23।
क्वेश्चन नंबर 23 कह रहा है कि बौद्ध साहित्य लिखा गया है, तो बौद्ध साहित्य पाली भाषा में लिखा गया, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। अगर हम बात बौद्ध धर्म की कर लेते हैं तो बौद्ध धर्म के संस्थापक हैं गौतम बुद्ध। गौतम बुद्ध से एक चीज याद रखिएगा कि इनको क्या बोला जाता है, लाइट ऑफ एशिया बोला जाता है। क्या बोला जाता है? लाइट ऑफ एशिया बोला जाता है। अगर हम बात पाली की कर लेते हैं तो पाली का शाब्दिक अर्थ ही होता है क्या? पवित्र रचना। ठीक है, पाली का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? पवित्र रचना। अब बौद्ध से एक और चीज याद रखिएगा कि बौद्ध का सबसे प्रवीणतम ग्रंथ, प्राचीन जो सबसे पवित्र ग्रंथ माना जाता है वो क्या है? त्रिपिटक। त्रिपिटक क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24 कि अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा जेनेवा, स्विट्जरलैंड में स्थित है। और इसका स्थापना यानी स्टैब्लिशमेंट कब हुआ था? उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में। आईएलओ यानी इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन। और इसका उद्देश्य क्या था? इसका उद्देश्य था कि वैश्विक तथा अस्थायी शांति हेतु सामाजिक न्याय बनाए रखना। क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25। क्वेश्चन नंबर 25 कह रहा है कि 10 दिसंबर को क्या मनाया जाता है? तो 10 दिसंबर को मानवाधिकार दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगर हम बात विश्व रेड क्रॉस दिवस की कर लेते हैं तो विश्व रेड क्रॉस दिवस 8 मई को मनाया जाता है, विश्व स्वास्थ्य दिवस 7 अप्रैल को मनाया जाता है और संयुक्त राष्ट्र दिवस जो है वो 24 अक्टूबर को मनाया जाता है। ठीक है, 24 अक्टूबर को मनाया जाता है। अब बात आती है कि मानवाधिकार दिवस 10 दिसंबर को ही क्यों मनाया जाता है? तो 10 दिसंबर को क्या हुआ था कि जो संयुक्त राष्ट्र असेंबली थे वो विश्व मानवाधिकार घोषणा पत्र जारी किया था और इसीलिए क्या हुआ था कि राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस हम लोग का मनाते हैं 10 दिसंबर को मनाते हैं। एक चीज और याद रखिएगा कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग जो है उसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में की गई थी। क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन है, कुतुब मीनार को किसने पूरा करवाया था? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, इल्तुतमिश के द्वारा ये पूरा कराया गया था। देखिए कुतुब मीनार से एक चीज और याद रखिएगा, इसको स्टार्टिंग तो करवाया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने। अब यहाँ पे कभी-कभी कंफ्यूजन हो जाता है कि कुतुब मीनार और कुतुबुद्दीन ऐबक के नाम से लगता है कि कुतुबुद्दीन ऐबक जो है वो अपने नाम पे कुतुब मीनार रखवाया था, तो नहीं, ये बिल्कुल गलत सी बात है। कुतुब मीनार जो है वो कुतुब, कुतुब मीनार की नींव कुतुबुद्दीन ऐबक ने एक सूफी संत थे बख्तियार काकी, उन्हीं के याद में ये बनाया था। क्लियर है। चलिए कुतुब मीनार से एक और चीज याद रखिएगा कि कुतुब मीनार का जो मुख्य द्वार है, मेन एंट्रेंस गेट है, उसको बोला जाता है अलाई दरवाजा। क्या बोला जाता है? अलाई दरवाजा। और ये अलाई दरवाजा का निर्माण बहुत बार एग्जाम में पूछा गया कि किसने करवाया था, तो ये अलाई दरवाजा के निर्माण अलाउद्दीन खिलजी ने करवाया था। क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27। क्वेश्चन नंबर 27 कह रहा है कि शास्त्रीय संगीत का प्रमुख स्रोत नाट्यशास्त्र किसकी देन है? तो ये भरत मुनि की देन है, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। नाट्यशास्त्र से याद रखिएगा कि नाट्यशास्त्र एक ऐसी पहली रचना थी जिसमें संगीत विद्या के विषय को विस्तृत रूप में स्पष्ट किया गया था।
अगला क्वेश्चन है question number 28। Question number 28 कह रहा है कि अशोक विश्व के महान सम्राटों में श्रेष्ठ इसलिए माना जाता था क्योंकि, इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि उसने नैतिकता के उच्चतम आदर्श द्वारा शासन किया था। ठीक है, अशोक के बारे में एक और चीज याद रखिएगा कि अशोक को पुराणों में अशोक वर्धन कहा गया है। ठीक है, ये बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन में पूछा गया है कि पुराणों में अशोक को क्या कहा गया है, तो अशोक वर्धन कहा गया है। अशोक से एक और चीज याद रखिएगा, अशोक मौर्य वंश का शासक था और कब शासक बना था, 269 ईस्वी में। ठीक है, एक क्वेश्चन और बहुत बार पूछा गया है एग्जाम में कि अशोक मौर्य वंश का शासक बनने से पहले क्या था, तो वो मौर्य वंश में एक अवंती प्रांत था। ठीक है, अवंती प्रांत था, वही अशोक इसी अवंती प्रांत का राज्यपाल था। क्लियर है? ठीक है, अशोक से एक चीज और याद रखिएगा, ये पूछा जाता है कि किस मुगल मौर्य वंश के शासक ने यह कहा था कि सारी प्रजा मेरी संतान है, तो उसका आंसर हो जाएगा अशोक। अशोक ने ही कहा था कि सारी प्रजा मेरी संतान है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29। क्वेश्चन नंबर 29 कह रहा है कि थ्री एक्स स्क्वायर, देखिए मैथ्स का क्वेश्चन है कि three x square minus seven x minus five equal to zero के रूट्स क्या होंगे। तो इसके रूट्स देखिए, रूट्स आप लोग भी पढ़े होंगे कि क्या होता है, मूलों का योगफल का फॉर्मूला माइनस बी अपॉन में ए होता है। तो माइनस बी यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस सेवन, तो इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं माइनस सेवन और अपॉन में ए के जगह पे हम लोग लिख सकते हैं थ्री, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सेवन बाई थ्री, यानी ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन भी देखिए, मैथ्स का है ये सब। यदि किसी वृत्त का अर्धव्यास सी ए इक्वल टू पाँच सेंटीमीटर है और जीवा कॉर्ड एक दिया हुआ है आठ सेंटीमीटर, तो जीवा ए बी के केंद्र से सी से दूरी क्या होगी। देखिए इसको अगर हम बनाने की कोशिश करें तो इसको ऐसा डायग्राम बनाएंगे, ठीक है, देखिए ऐसा कुछ डायग्राम बनेगा, ये हो जाएगा ए, ये हो जाएगा सी, यहाँ हो जाएगा एम, ये हो जाएगा बी। ठीक है, देखिए एक सी ए दिया हुआ है, इस सी ए का लंबाई दिया हुआ है पाँच सेंटीमीटर, ठीक है, उसके बाद ए बी दिया हुआ है आठ सेंटीमीटर, मतलब ये जो ए बी है वो दिया हुआ है आपको कितना, आठ सेंटीमीटर। तो जीवा ए बी की केंद्र से दूरी पूछ रहा है, केंद्र से दूरी पूछ रहा है ए बी की, यानी आपसे निकालने के लिए क्या बोल रहा है वो, सी एम की लंबाई निकालने के लिए कह रहा है। तो देखिए यहाँ अगर हम ए एम की बात करते हैं, ये ए एम की बात करते हैं तो ये कितना हो जाएगा, ये तो बराबर ही होगा क्योंकि ये सेंटर है, तो एट बाई टू यानी फोर सेंटीमीटर हम लिख सकते हैं ना ए एम बराबर, कि ए एम फोर हो जाएगा और एम बी भी फोर हो जाएगा। क्लियर है? अगर हम बात सी ए की करते हैं तो सी ए फाइव दिया हुआ है, तो ये फोर है और ये फाइव है, तो इसकी दूरी नहीं निकालेंगे पाइथागोरस थ्योरम से, फाइव का स्क्वायर माइनस फोर का स्क्वायर कर देंगे तो, तो पच्चीस हो जाएगा माइनस सोलह, तो under root nine is equal to हो जाएगा क्या, थ्री सेंटीमीटर। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty one. Question number thirty one कह रहा है कि जलियांवाला बाग नरसंहार कब हुआ था? तो ये तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को हुआ था, यानी ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। अब देखिए बात आती है कि जलियांवाला बाग नरसंहार हुआ क्यों था, तो मार्च उन्नीस सौ उन्नीस में अंग्रेजों के द्वारा एक रॉलेट एक्ट लाया गया था, जिसको हम लोग बिना दलील बिना वकील कहते हैं, मतलब कि वो किसी को भी गिरफ्तार कर सकता था बिना दलील बिना वकील। तो इसी रॉलेट एक्ट के विरोध कर रहे थे डॉक्टर सत्यपाल और सैफुद्दीन किचलू, और इन लोग दोनों को गिरफ्तार कर लिया गया था अंग्रेजों के द्वारा। और इन्हीं के गिरफ्तारी के विरोध में अमृतसर में एक जलियांवाला बाग में एक जनसभा बुलाया गया था, और उसी जनसभा में जो जनरल ओ डायर था वो गोली चलाने का आदेश दे दिया गया था, जिसमें ना जाने कितने लोग मारे गए थे। इसी को जलियांवाला बाग हत्याकांड नाम दिया गया। ठीक है, जलियांवाला बाग हत्याकांड से एक और चीज याद रखिएगा कि इस हत्याकांड में एक हंसराज नामक भारतीय था। क्या था? हंसराज नामक भारतीय था, जिन्होंने अंग्रेजों का साथ दिया था। ठीक है, साथ ही साथ एक और चीज याद रखिएगा कि जलियांवाला बाग के विरोध में रविंद्रनाथ टैगोर ने नाइटहुड की उपाधि वापस कर दी थी। ठीक है, गांधी जी ने केसरे हिंद की उपाधि वापस कर दी थी, और एक थे जमाना लाल बजाज जिन्होंने राय बहादुर की उपाधि वापस कर दी थी। ये तीनों जलियांवाला नरसंहार के खिलाफ में ये तीनों अपनी अपनी उपाधि लौटा दिए थे। अगला क्वेश्चन है question number thirty two. Question number thirty two कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है। एक साइड बुक का नाम दिया हुआ है दास कैपिटल और एक साइड दिया हुआ है कार्ल मार्क्स जो कि राइटर का नाम है। ठीक है, तो ये बिल्कुल सही है, दास कैपिटल और कार्ल मार्क्स के द्वारा लिखा गया था। ठीक है, उसके बाद डेविड कॉपरफील्ड चार्ल्स डिकेंस के द्वारा लिखा गया है, ये भी बिल्कुल सही है। डॉन जुआन थॉमस हॉन्डी के द्वारा नहीं लिखा गया है, तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा option number C. Crown of Wild Olive John Ruskin के द्वारा, रक्सिकन के द्वारा लिखा गया, तो ये भी बिल्कुल सही है। ये जो जॉन डुआन है वो थॉमस हार्डी के द्वारा लिखा गया नहीं है, ये जॉर्ज गॉर्डन के द्वारा लिखा गया है। किसके द्वारा लिखा गया है? George Gordon, George Gordon Byron इनका पूरा नाम था। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, मानव ने सुव्यवस्थित जीवन का प्रारंभ किया था, तो नवपाषाण काल में शुरू किया था। क्यों? क्योंकि नवपाषाण काल में ही क्या हुआ था, कृषि की शुरुआत हुई थी। नवपाषाण काल में ही सर्वप्रथम धातु का प्रयोग हुआ था और नवपाषाण काल में ही पहिए का भी आविष्कार हुआ था। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। फिर बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि हमारा question number thirty four. Question number thirty four कह रहा है कि युगल सावधान कहाँ मिला है? तो युगल सावधान कहाँ मिला है? लोथल में मिला है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, लोथल की अगर बात करते हैं तो ये गुजरात के अहमदाबाद जिले में और कौन से नदी पर? भोगवा नदी पर। याद रखिएगा नदी भी बहुत बार पूछा जा चुका है। तो भोगवा नदी के तट पर स्थित है, एक हड़प्पा संस्कृति की ये खुदाई का जगह है। ठीक है, अगर हम बात राखीगढ़ी की करते हैं तो राखीगढ़ी हरियाणा में हिसार में है, हरियाणा के हिसार जिले में, और ये घग्गर नदी पर है। रोपड़ पंजाब में सतलज नदी पर, ठीक है, और धौलावीरा कहाँ? गुजरात में। धौलावीरा से एक और चीज याद रखिएगा कि यही सबसे व्यवस्थित लकड़ी के नाली के साक्ष्य मिले हैं, कहाँ से? धौलावीरा से ही। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 35। क्वेश्चन नंबर 35 कह रहा है कि सिकंदर की सेना ने किस नदी के आगे बढ़ने से इनकार कर दिया था? तो इसका जो सही आंसर है वो है ब्यास नदी। ब्यास नदी से आगे बढ़ने से सिकंदर की सेना ने इनकार कर दिया था। अगर हम बात सिकंदर की करते हैं तो सिकंदर से याद रखिएगा कि सिकंदर किसका चेला था? अरस्तु का शिष्य था। ठीक है, सिकंदर भारत में कुल 19 महीने तक रहा था और ये भारत पर आक्रमण कब किया था? 326 ईस्वी पूर्व में। ठीक है, और सिकंदर की अगर बात करते हैं तो ये कहाँ का शासक था? बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि सिकंदर कहाँ का शासक था, तो यूनान में एक छोटा सा जगह था मकदूनिया, और वहीं का शासक था सिकंदर। अगला क्वेश्चन है मिहिरकुल कौन था? मिहिरकुल जो था वो हुन शासक था, तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। देखिए अगर हम हुन शासक मतलब हुन साम्राज्य की बात करते हैं तो हुन साम्राज्य की वास्तविक संस्थापक माना गया तोरमान को। किसको माना गया है? हुन साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक था तोरमान। और यही जो था मिहिरकुल जो है वो तोरमान का ही क्या है? पुत्र है। इस तोरमान का बेटा है ये मिहिरकुल। ठीक है, हुन साम्राज्य से एक और चीज याद रखिएगा कि हुन साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? सियालकोट थी। सियालकोट था। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 37, रजिया बेगम शासिका थी, तो इसका जो सही आंसर होगा ये गुलाम वंश की शासिका थी, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और ये किसकी बेटी थी? इल्तुतमिश की बेटी थी। ठीक है, रजिया बेगम जो थी वो इल्तुतमिश की बेटी थी और ये दिल्ली की प्रथम महिला शासिका भी है। रजिया से एक और चीज याद रखिएगा, इन्होंने पर्दा, पर्दा प्रथा जो चलता आता था उसको त्याग कर दिया था और ये पुरुषों की तरह ही चोगा और कुलाह पहनकर राज दरबार में जाने लगी थी। ठीक है, रजिया से एक और चीज याद रखिएगा कि रजिया की जो शादी थी वो किससे हुआ था? अल्तुनिया के साथ हुआ था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संकेत मुद्रा चलाई थी, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा एमबीटी यानी मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा संकेत मुद्रा चलाए गए थे। मोहम्मद बिन तुगलक से एक और चीज याद रखिएगा कि मोहम्मद बिन तुगलक का जो मेन नाम था, मूल नाम था, वो था जूना खान या जौना खान। जूना खां था उसका मेन नाम। ठीक है, एमबीटी से एक और चीज याद रखिएगा, मतलब मोहम्मद बिन तुगलक से, कि इब्न बतूता जो था वो इसी के शासनकाल में आया था। ठीक है, इससे एक और चीज याद रखिएगा कि मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी दिल्ली से देवगिरी में स्थानांतरित कर दिया गया था और उसी देवगिरी का ये नाम क्या रख दिया था? दौलताबाद।
क्लियर है? चलिए अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 39। 39 कह रहा है कि संघ पवित्र स्थल है, तो संघ पवित्र स्थल था बौद्धों का, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। देखिए बौद्ध धर्म के मानने वाले जितने भी लोग थे वो बौद्ध संघ के सदस्य ही थे। एक चीज और याद रखिएगा, ये जो बौद्ध संघ है इसमें महिलाओं की अनुमति नहीं थी जाने की, लेकिन फिर महात्मा बुद्ध के एक शिष्य थे आनंद, इन्हीं के कहने पर जो महात्मा बुद्ध थे वो महिलाओं को भी संघ में आने की अनुमति दे दी थी। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 40। क्वेश्चन नंबर 40 कह रहा है कि मुगल साम्राज्य के दौरान कौन सी भाषा सरकारी कामकाज के उपयोग में लाई जाती थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा पार्सियन, यानी ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। मुगल साम्राज्य की अगर बात करते हैं तो मुगल साम्राज्य का स्थापना किसने किया था? बाबर ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 41। क्वेश्चन नंबर 41 कह रहा है कि भारत में सार्वजनिक निर्माण विभाग का गठन किसने किया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा लॉर्ड डलहौजी, यानी ऑप्शन नंबर ए। और कब किया था? अठारह सौ चौवन ईस्वी में। अठारह सौ चौवन ईस्वी में डलहौजी ने सार्वजनिक लोक निर्माण विभाग की स्थापना किया था। अगर हम बात लॉर्ड डलहौजी की कर लेते हैं तो लॉर्ड डलहौजी का कार्यकाल कब था? 1848 से लेकर 1856 तक, और इसी ने एक, एक हड़प नीति डॉक्टराइन ऑफ लैप्स लागू किया था। ठीक है, डॉक्टराइन ऑफ लैप्स के तहत सबसे पहला जगह कौन था? 1848 में सतारा। ठीक है, सतारा को शामिल कर लिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 42। क्वेश्चन नंबर 42 कह, कह रहा है कि पाटलिपुत्र को किस शासक ने सर्वप्रथम अपनी राजधानी बनाई थी? तो देखिए इसका आंसर होगा इनमें से कोई नहीं। क्यों? क्योंकि सर्वप्रथम किसने बनाया था? उदयन ने बनाया था। ठीक है, उदयन ने पाटलिपुत्र को सर्वप्रथम राजधानी बनाया था। इसके पहले मगध की राजधानी कहाँ थी? इससे पहले मगध की राजधानी थी राजगृह में। ठीक है, राजगृह में थी, फिर उदयन ने पाटलिपुत्रा में बनाया था, मतलब पाटलिपुत्र शहर की स्थापना ही इसी ने किया था। ठीक है, इसके बाद फिर शिशुनाग आए थे, शिशुनाग ने फिर वैशाली को राजधानी बना लिया था। फिर उसके बाद कालाशोक आया, कालाशोक फिर पाटलिपुत्रा को अपनी राजधानी बना लिया था। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 43। क्वेश्चन नंबर 43 है कि गेहूं उत्पादन के लिए किस प्रकार की जलवायु उपयुक्त होती है? तो इसका जो सही आंसर है वो है समशीतोष्ण जलवायु, यानी ऑप्शन नंबर डी जो है वो गेहूं उत्पादन के लिए सबसे उपयुक्त है। लेकिन अगर भारत की जलवायु की बात करेगा तो भारत में भारत की जलवायु कैसी है? उष्ण कटिबंधीय मानसूनी जलवायु है। ठीक है, उष्ण कटिबंधीय मानसूनी जलवायु है। अगर हम बात गेहूं की कर लेते हैं तो गेहूं का सर्वाधिक उत्पादन जो है वो यूपी में होता है, अगर लेकिन प्रति हेक्टेयर पूछे तब पंजाब में होता है। ठीक है, और अगर पूरे वर्ल्ड में पूछे तब चाइना में होता है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 44। क्वेश्चन नंबर 44 कह रहा है कि ग्रेनाइट में परत उतारने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा यांत्रिक वेदरिंग, यानी ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संघीय राज्य लक्षद्वीप में कितने द्वीप हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी 36 द्वीप है लक्षद्वीप में। अगर हम बात लक्षद्वीप की करते हैं तो यह भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश है और इसकी राजधानी कावारत्ती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी है कंचनजंगा। लेकिन अगर भारत में ना पूछ के सिर्फ पूछे कि हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कौन है, तब हो जाएगा माउंट एवरेस्ट, जिसकी है 8848 किलोमीटर, जो कहाँ स्थित है? नेपाल में। और अगर कंचनजंगा की बात करते हैं तो इसकी हाइट है आठ हज़ार पाँच सौ अंठानवे मीटर। और दूसरी अगर पूछ दे भारत में दूसरी, तब तब हो जाएगा वो ऑन्स्टिन, गॉडविन ऑन्स्टिन, यानी के टू, जिसकी है आठ हज़ार छः सौ ग्यारह किलोमीटर। ठीक है, हिमालय की दूसरी सर्वोच्च चोटी है के टू। और पहली कौन सी है? पहली सर्वोच्च चोटी हो जाएगी माउंट एवरेस्ट, जिसकी ऊंचाई है कितना? आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस किलोमीटर। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 47, सॉरी, चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर 47 क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 47 कह रहा है कि यदि फरवरी 1900 को एक तारीख को गुरुवार था तो उसी वर्ष मार्च की एक तारीख को कौन सा दिन होगा। देखिए 1 फरवरी 1990 को बोल रखा है कि गुरुवार है, तो 1 मार्च को निकालना है, तो 1 फरवरी से 1 मार्च के बीच में टोटल दिन निकालने होंगे, मतलब अभीष्ट दिनों की संख्या निकालना होगा। तो अभीष्ट दिनों की संख्या हो जाएगी 28 और उसको आप 7 से डिवाइड कीजिएगा तो यहाँ रिमाइंडर बचेगा 0, यानी कि गुरुवार ही था तो आंसर भी इसका क्या हो जाएगा, गुरुवार ही हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 48। क्वेश्चन नंबर 48 कह रहा है कि मेरी आयु मेरे भाई की दुगनी आयु से 2 वर्ष कम है, यदि मेरी आयु 16 वर्ष है तो मेरे भाई की आयु कितनी है। तो देखिए अगर भाई की उम्र अगर आप x मान लेते हैं तो क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हो जाएगा two x minus two is equal to sixteen. तो यहाँ से x की वैल्यू निकाल लीजिएगा तो हो जाएगा 9। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 49। क्वेश्चन नंबर 49 कह रहा है कि निम्न में से किस कृषि जोत की भारत में बृहत्तम प्रतिशतता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा शूद्र, यानी ऑप्शन नंबर बी। देखिए अब बात करते हैं कृषि जोत। कृषि जोत होता क्या है? वह जमीन जो कृषकों द्वारा खेती हेतु उपयोग की जाती है। मतलब सिंपल सा कहने का मतलब है कि जौन से जमीन, जिस जमीन पे खेतीबाड़ी की जाती है उसी को कृषि जोत कहा जाता है। और जो छोटा कृषि जोत होता है, मतलब छोटा छोटा प्लॉट होता है जिस पे खेती किया जाता है, उसी को कहा जाता है शुद्ध जोत। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 50। क्वेश्चन नंबर 50 कह रहा है कि भारत में सर्वप्रथम उर्वरक संयंत्र कहाँ स्थापित किया गया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी सिंदरी में स्थापित किया गया था। और कब किया गया था? उन्नीस सौ इक्यावन में किया गया था। एक और चीज़ याद रखिएगा कि भारतीय उर्वरक निगम की भी स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में ही की गई थी। लेकिन देखिए, अगर आज़ादी से पहले, इंडिपेंडेंस से पहले की बात करते हैं, मतलब ऐतिहासिक दृष्टिकोण से बात करते हैं, तो देश में सर्वप्रथम उर्वरक का पहला कारखाना उन्नीस सौ छह में तमिलनाडु में लगा था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 51, भूमि से चारों ओर बंद मतलब लैंड लॉक्ड कौन सा राज्य है? चारों ओर जो बंद भूमि से है वो है हमारा बिहार, यानी ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। देखिए, अगर हम बिहार की बात करते हैं तो उत्तर में क्या है? उत्तर में है नेपाल, पूरब में है पश्चिम बंगाल, और पश्चिम में है उत्तर प्रदेश और दक्षिण में है झारखंड। तो ये चारों ओर क्या है? लैंड से है, मतलब लैंड से बंद है चारों ओर। बाद बाकी ऑप्शन जो गुजरात, आंध्र प्रदेश और पश्चिम बंगाल है, ये क्या है? ये तटीय राज्य हैं। क्लियर है? अगर हम बिहार की बात करते हैं तो ये जनसंख्या के दृष्टिकोण से भारत का तीसरा बड़ा राज्य है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 52। क्वेश्चन नंबर 52 कह रहा है कि सूर्य और पृथ्वी के मध्य न्यूनतम दूरी रहती है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी 3 जनवरी को रहता है। ठीक है, देखिए एक दो चीज आप पढ़े होंगे, एक को बोला जाता है उपसौर और एक को बोला जाता है अपसौर। उपसौर क्या होता है? उपसौर होता है जो न्यूनतम दूरी होता है, और सर्वाधिक दूरी वाले दिन को हम लोग बोलते हैं अपसौर। तो न्यूनतम दूरी होता है 3 जनवरी को और सर्वाधिक दूरी होता है 4 जुलाई को। तो ये दोनों क्वेश्चन याद रखिएगा। एक को क्या बोला जाता है? न्यूनतम दूरी को बोला जाता है उपसौर और सर्वाधिक दूरी को बोला जाता है अपसौर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 53। क्वेश्चन नंबर 53 कह रहा है, इसमें कथन दिया हुआ है और कारण दिया हुआ है। तो कथन है कि अरावली के पश्चिम में, मतलब राजस्थान के पूर्वी भागों में अपेक्षा कम वर्षा होती है, तो ये बिल्कुल सही बात है, कम वर्षा होती है। और अरावली की दिशा दक्षिण पश्चिम मानसून की अरब सागरीय शाखा के समांतर है, तो ये भी बिल्कुल सही है। और ये समांतर है, इसी के कारण यहाँ कम वर्षा होती है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कि दोनों ए और आर सत्य हैं और आर जो है वो ए का कारण है। ठीक है, अरावली हिल्स की अगर हम बात करते हैं तो अरावली से एक और चीज़ याद रखिएगा कि अरावली का सर्वोच्च पर्वत शिखर का नाम क्या है? गुरु शिखर। ये बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि अरावली का सर्वोच्च पर्वत शिखर का नाम क्या है, तो गुरु शिखर है। उसकी हाइट कितनी है? 1722 मीटर।
ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 54। क्वेश्चन नंबर 54 कह रहा है कि जैव क्षेत्रीय भंडारों की स्थापना का सर्वाधिक महत्वपूर्ण उद्देश्य है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कुल जैव विविधता का संरक्षण। देखिए अगर हम जैव विविधता की बात करते हैं तो एक चीज याद रखिएगा कि भारत मतलब सबसे ज्यादा जो जैव विविधता का जो क्षेत्र है वो कौन सा है, उष्णकटिबंधीय वर्षा वन। ठीक है, मतलब उष्णकटिबंधीय वर्षा वन जो है वो सर्वाधिक जैव विविधता का क्षेत्र है। जैव विविधता से एक और चीज याद रखिएगा कि भारत में 1986 में सर्वप्रथम नीलगिरी जैव आरक्षित क्षेत्र की स्थापना की गई थी। ठीक है, किसकी? नीलगिरी जैव आरक्षित क्षेत्र की भारत में सबसे पहले 1946 में। अब वर्तमान में भारत में कुल 18 जैव आरक्षित क्षेत्र हैं। ठीक है, जैव आरक्षण से रिलेटेड एक और चीज एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है, वो भी याद रखिएगा कि भारतीय पर्यावरण संरक्षण एक्ट कब लाया गया था, तो 1986 में लाया गया था भारतीय पर्यावरण संरक्षण एक्ट। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 55। क्वेश्चन नंबर 55 कह रहा है कि फसलों का आवर्तन जरूरी होता है। तो आवर्तन का सिंपल सा मतलब समझ लीजिए कि चेंज करके, जैसे अभी गेहूं लगा दिए, फिर चावल लगा दिए, फिर मक्का लगा दिए, फिर सरसों लगा दिए, तो ये आवर्तन होता है। ठीक है, मतलब फसलों को चेंज किया जाता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जमीन को उपजाऊ बनाने के लिए। देखिए होता क्या है कि अगर आप एक ही फसल बार बार लगाइएगा तो एक फसल जो उसके पौधे को सबसे ज़्यादा अमाउंट में चाहिए वो हर बार वो मिट्टी से वही ऑब्जॉर्ब करेगा, तो उसकी वहाँ कमी हो जाएगी। तो इसीलिए हम लोग फसल बदल बदल कर लगाते हैं ताकि क्या हो, जमीन की जो उर्वरकता है वो बनी रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 56। क्वेश्चन नंबर 56 की अगर बात करते हैं तो यहाँ दिया हुआ है कि one minus two sine square theta plus sine to the power four theta का मान ज्ञात करें। तो देखिए तो ये किसके फॉर्म में लिखा हुआ है, ए माइनस बी के होल स्क्वायर के फॉर्म में लिखा हुआ है। इसको अगर आप तोड़िएगा तो ये ऐसे लिख सकते हैं one minus sine square theta का होल स्क्वायर, इसी को तो तोड़िएगा ए माइनस बी स्क्वायर के फॉर्मूले पे तो ये आ जाएगा। तो one minus sine square theta के साइन स्क्वायर थीटा का होल स्क्वायर लिखा हुआ है। आपको ये भी पता होगा कि one minus sine square theta equal to होता है कॉस कॉस स्क्वायर थीटा, तो कॉस स्क्वायर थीटा का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा cos to the power four theta, यानी ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 57। क्वेश्चन नंबर 57, देखिए बीच बीच में मैथ्स का क्वेश्चन डाल दिया। जनरली मैं मैथ्स का क्वेश्चन स्कैप कर देता था आपसे पहले वाले में, लेकिन अब बीच में क्वेश्चन है तो मैं आपको इसको सॉल्व करके बताता चला जा रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर 57 कह रहा है कि एक विद्यार्थी 100, 150 और 200 के अधिकतम अंक वाले पत्रों में क्रमशः 90 और 60 और 55% अंक प्राप्त करता है, तो पूरे समूचे में वो उसका कितना प्रतिशत है। देखिए 100 में वो 90% प्राप्त किया यानी 90 अंक प्राप्त किया। 150 का अगर आप 60% निकालिएगा तो ये निकल के ये भी 90 आ जाएगा, और 200 का अगर आप 54% निकालिएगा तो ये 108 निकल के आएगा। ठीक है, तो 90 प्लस 90 प्लस 108 कीजिएगा तो ये हो जाएगा 288।
ठीक है, और 100 प्लस 150 प्लस 200 कीजिएगा तो ये हो जाएगा 450। तो 288 कितना परसेंट है 450 का, तो 288 अपॉन में 450 इंटू में 100, तो यहाँ से कीजिएगा तो आ जाएगा चौंसठ परसेंट। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 58 कि निम्न में से एक ऐतिहासिक कालानुक्रम में रखते हुए दिए गए कूटों का ठीक उत्तर का चयन कीजिए। तो देखिए गांधी जी की अगर जीवन अवधि की हम बात करते हैं तो गांधी जी का जीवन अवधि था कब, अठारह एटीन सिक्सटी नाइन से लेके 1948 तक। अगर हम बात लेनिन की करते हैं तो लेनिन का था 1870 से लेके 1924 तक, ठीक है। अगर हम बात कार्ल मार्क्स की, कार्ल मार्क्स की कर लेते हैं तो कार्ल मार्क्स का कब से कब था, कार्ल मार्क्स का था 1818 से लेके 1883 तक। अगर हम माओ त्से तुंग की बात करते हैं तो इनका था 1893 से लेके 1976 तक। तो इसको आप अरेंज कीजिएगा तो डी जो होगा वो आपका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 59। क्वेश्चन नंबर 59 कह रहा है कि निम्न में से कौन सा झील कृत्रिम झील है। तो कृत्रिम झील कौन है इसमें से, ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा, जयसमंद जो है वो कृत्रिम झील है। अगर डल झील की बात करते हैं तो ये जम्मू कश्मीर में है, चिल्का झील की बात करते हैं तो ये उड़ीसा में खड़े पानी की झील है, और नौकचूनिया ताल की बात करते हैं तो ये उत्तराखंड में स्थित है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 60। क्वेश्चन नंबर 60 कह रहा है कि इन दोनों का गुणोत्तर माध्य कितना है। तो इन दोनों का गुणोत्तर माध्य निकालिएगा तो पैंतीस बटा बारह निकल के आएगा, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 61। क्वेश्चन नंबर 61 कह रहा है कि निम्नलिखित श्रेणियों को पूरा कीजिए। ये सीरीज का एक क्वेश्चन है, इसको आपको पूरा करना है। तो देखिए ये वन गैप करके सीरीज है, 18 से 15, 12, 10, ठीक है, फिर 10, 8, ये 15, 12, मतलब एक एक छोड़ के तीन तीन का गैप है, ठीक है, एक एक छोड़ के तीन तीन का गैप है, तो ये 12 के बाद यहाँ आ जाएगा क्या, 9, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ये जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अगर चेयर्स को ये लिखा जाता है तो डाइनिंग को क्या लिखा जाएगा। देखिए यहाँ पे मैं थोड़ा सा बता देता हूँ, समझ में आ जाएगा। H C I A S R, देखिए ये दो दो डिजिट को उल्टा करके लिखा हुआ है, समझ ही गए होंगे अब आप लोग। इसी तरह से डाइनिंग को लिखिएगा तो आंसर जो आएगा वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, I D I N G N, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, लुप्त अक्षर के सही अनुक्रम को ज्ञात कीजिए। तो देखिए ये सीरीज बन जाएगा छः छः का, एक दो तीन चार पाँच छः, यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः का ये सीरीज बन जाएगा। अभी इसको आप फिल कीजिएगा तो इसका जो सही आंसर आएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान की, संविधान में भारत की व्याख्या क्या है? तो संविधान में भारत का व्याख्या क्या है कि वो राज्यों का एक संघ है, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। और ये किसमें है? संविधान के अनुच्छेद एक में ही कहा गया है कि भारत अर्थात इंडिया राज्यों का संघ है, ठीक है। और संघीय साचा, संघीय जो ढांचा है भारत के संविधान का, वो लिया कहाँ से गया है? कनाडा से लिया गया है, ठीक है। कहाँ से लिया गया है? कनाडा से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 65। क्वेश्चन नंबर 65 कह रहा है कि शक्ति पृथक्करण एक महत्वपूर्ण लक्षण है किसका? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा संघात्मक व्यवस्था का। शक्ति पृथक्करण मतलब शक्तियों का बंटवारा, ठीक है। भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची के अकॉर्डिंग, ठीक है, किसमें? सातवीं अनुसूची में तीन सूचियों का वर्णन है, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची का प्रावधान किया गया है। और इसी में क्या है, केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों का बंटवारा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी देखिए मैथ्स का क्वेश्चन है कि ओ चित्र में ओ केंद्र वाले बिंदु को वृत्त के बिंदु बी पर एक्स बाई जेड एक स्पर्श रेखा है तथा केंद्र से दूसरी ओर एक जीवा आर एस है। यदि angle R O S is equal to one twenty degree, angle R B X is equal to fifty degree, तो एंगल ओ एस बी की आपको मान निकालना है। देखिए यहाँ से अगर हम एंगल आर एस बी की बात करते हैं तो आर एस बी किसके बराबर हो जाएगा? एंगल आर बी एक्स के बराबर हो जाएगा, यानी फिफ्टी डिग्री हो जाएगा। और एंगल ओ आर एस की बात करते हैं तो ओ आर एस क्या हो जाएगा? एंगल सिक्सटी बाई टू हो जाएगा, यानी थर्टी डिग्री हो जाएगा। तो एंगल ओ एस बी को हम क्या लिख सकते हैं? Angle R S B minus angle O S R, तो fifty degree minus thirty degree is equal to twenty degree. Clear है? चलिए, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number D twenty degree. Next question है कि यदि ये या पूर्णांकों का समुच्चय और परिभाषित किया गया तो एफ का परास निकालना है आपको। देखिए परास निकालिएगा तो क्या हो जाएगा, वन का स्क्वायर माइनस वन, थ्री का स्क्वायर माइनस वन और फाइव का स्क्वायर माइनस वन। तो इन तीनों को सॉल्व कीजिएगा तो आ जाएगा जीरो, एट और ट्वेंटी फोर, यानी ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number sixty eight. Question number sixty eight कह रहा है कि आयाम उनचालीस centimetre into thirty three centimetre into twenty four centimetre के एक ठोस लौह खंड को एक गोलक में ढाला गया है, तो गोलक की त्रिज्या क्या है? देखिए अगर गोलक की त्रिज्या को आप आर सेंटीमीटर मान लीजिए तो इसको हम ऐसा लिख सकते हैं कि four by three pi r cube is equal to forty nine into में थर्टी थ्री इंटू में ट्वेंटी फोर। अब यहाँ से आप आर की वैल्यू नहीं निकाल लीजिएगा, यहाँ पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू बाई सेवन रख दीजिएगा तो आर एकमात्र ही अननोन है, तो एक अननोन की वैल्यू तो एक इक्वेशन से निकाल ही सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से अगर आप आर की वैल्यू निकालिएगा तो ट्वेंटी वन सेंटीमीटर आ जाएगा, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम संवैधानिक संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन संबंधित है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा कि कुछ राज्यों के कृषि भूमि सुधार से संबंधित है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर है। देखिए प्रथम संविधान संशोधन है वो हुआ था कब? उन्नीस सौ इक्यावन में, मतलब। और इसी में एक चीज याद रखिएगा, नौवीं अनुसूची को जोड़ा गया था। फिर दसवीं अनुसूची, मूल संविधान में कितनी अनुसूचियां? आठ। नौवीं को कब जोड़ा गया? पहला संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन के अकॉर्डिंग। फिर उसके बाद दसवीं अनुसूची कब जोड़ा गया? बावनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी में। और ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है कि दसवीं अनुसूची का संबंध किससे है, तो दल बदल से है। फिर ग्यारहवीं अनुसूची को कब जोड़ा गया? तिहत्तरवें संविधान संशोधन से। और बारहवीं अनुसूची को कब जोड़ा गया? चौहत्तरवें संविधान संशोधन से। ठीक है, तो ये सब याद रखिएगा, आप लोगों को याद होगा ही। खैर नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seventy. Question number seventy कह रहा है कि भारत को गणतंत्र क्यों कहा जाता है? तो भारत को गणतंत्र इसलिए कहा जाता है कि यहाँ राज्यों का प्रमुख निर्धारित अवधि के लिए निर्वाचित होता है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seventy one. Question number seventy one कह रहा है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा निम्न दुर्बल बलों वर्गों की शिक्षा संबंधी सुरक्षा प्रावधान की गई है? तो छियालीसवें अनुच्छेद के द्वारा किया गया है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। देखिए अगर हम बात पैंतालीसवें अनुच्छेद की करते हैं तो पैंतालीसवें अनुच्छेद में मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा का आश्वासन दिया गया है। सैंतालीसवें अनुच्छेद की अगर हम बात करते हैं तो सैंतालीसवें अनुच्छेद के तहत राज्य का यह कर्तव्य है कि वह नागरिकों को पोषाहार स्तर तथा लोक स्वास्थ्य में सुधार करे। और अड़तालीसवें संविधान संविधान संशोधन सॉरी अड़तालीसवें अनुच्छेद के द्वारा ये कहा गया है कि कृषि तथा पशुपालन को बढ़ावा देना तथा दुधारू पशुओं की रक्षा करने का निर्देश दिया गया है। और ये सब है किसमें? ये सब है भाग चार के छत्तीस से इक्यावन, जो कि राज्य के नीति निर्देशित तत्व है, जो कि आयरलैंड से लिया गया है। ठीक है, चलिए देखिए राज्य का जो नीति निर्देशक तत्व है वो किसमें है? भाग चार में है, छत्तीस से इक्यावन तक है। और कहाँ से लिया गया है? आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number seventy two. Question number seventy two कह रहा है कि काम करने का अधिकार को राज्य के नीति निदेशक तत्वों में निम्नलिखित अनुच्छेदों के अंतर्गत रखा गया है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी अनुच्छेद इकतालीस के तहत रखा गया है। ठीक है, अनुच्छेद 18 की अगर हम बात करते हैं तो अनुच्छेद 18 के तहत उपाधियों का अंत है। बहुत बार एग्जाम में पूछा गया, याद रखिएगा, उपाधियों का अंत है अनुच्छेद 18 में। अनुच्छेद 21 की अगर हम बात करते हैं तो अनुच्छेद 21 के तहत यह कहा गया है कि प्रत्येक व्यक्ति को अपने प्राण एवं देह की स्वतंत्रता का संरक्षण करने का अधिकार है। और 46 अभी हमने इससे जस्ट ऊपर वाले क्वेश्चन में पढ़ा ही कि अनुच्छेद 46 के अनुसार निम्न एवं दुर्लभ वर्गों की शिक्षा संबंधी सुरक्षा प्रदान की गई है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 73। क्वेश्चन नंबर 73 कह रहा है कि भारतीय संविधान की संविधान पद्धति का निकट अनुसरण कौन करता है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी यूके के संविधान से। ठीक है, देखिए अगर हम बात यूके की कर लेते हैं तो यूके से याद रखिएगा कि संसदीय विशेषाधिकार, संसदीय व्यवस्था, एकल नागरिकता, विधि के समक्ष समता, प्रशासनिक व्यवस्था, ये सब कहाँ से लिया गया है? यूके के संविधान से लिया गया है। अगर हम बात दक्षिण अफ्रीका की करते हैं तो दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है संविधान संशोधन की प्रक्रिया। अगर हम बात यूएसए की करते हैं तो यूएसए से याद रखिएगा मौलिक अधिकार, न्यायिक पूर्वावलोकन, राष्ट्रपति या राष्ट्रपति पर जो महाभियोग लगाया जाता है वो, उपराष्ट्रपति और वित्तीय आपात, ये सारा चीज कहाँ से लिया गया है? यूएसए से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 74। क्वेश्चन नंबर 74 कह रहा है कि संविधान सभा का सृजन किया गया था। तो संविधान सभा का सृजन किसके द्वारा? कैबिनेट मिशन योजना के द्वारा किया गया था। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। कैबिनेट मिशन की बात करते हैं तो भारत में कैबिनेट मिशन का आगमन कब हुआ था? 24 मार्च 1946 को। ठीक है, कैबिनेट मिशन किसकी अध्यक्षता में? पैथिक लॉरेंस की अध्यक्षता में। तीन तीन सदस्यीय कमेटी थी, पैथिक लॉरेंस, ए बी अलेक्जेंडर और स्टैफर्ड क्रिप्स। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारे संविधान में उद्देशिका में नहीं है। तो हमारे संविधान की उद्देशिका में वयस्क मताधिकार का वर्णन नहीं है। वयस्क मताधिकार वो होता है कि 18 वर्ष के लोग के ऊपर के लोग क्या कर सकते हैं? वोट कर सकते हैं, वो नहीं है। ठीक है, वयस्क मताधिकार का उल्लेख कहाँ है? अनुच्छेद 326 में है, उद्देशिका में नहीं है। फिर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 76। क्वेश्चन नंबर 76 कह रहा है कि संविधान का वह अंग जो उसके निर्माताओं के उद्देश्य एवं आदर्श को प्रतिबिंबित करता है वह है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उद्देशिका। ठीक है, उद्देशिका के साथ ही एक चीज और याद रखिएगा कि उद्देशिका को ही भारतीय संविधान का दर्शन, भारतीय संविधान का कुंजी, भारतीय संविधान का जन्म कुंडली, भारतीय संविधान का सार तत्व, ये सब किसको कहा जाता है? उद्देशिका को ही कहा जाता है। क्लियर है? यहीं पे अगर हम नीति निर्देशक तत्व की बात कर लेते हैं तो नीति निर्देशक तत्व किसमें? अभी हम लोग पढ़े हैं भाग 4 में, अनुच्छेद 36 से 51 तक, कहाँ से? आयरलैंड से। नीति निर्देशक तत्व में एक और चीज याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट, कि एक थे केटी शाह, इन्होंने ये कहा था कि राज्य का नीति निर्देशक तत्व एक ऐसा चेक है जिसकी भुगतान बैंक की इच्छा अनुसार की जाती है। ठीक है, तो ये बहुत बार पूछा गया है क्वेश्चन कि किनके कथनानुसार राज्य का नीति निर्देशक तत्व जो है वो क्या है, एक ऐसा चेक है जो बैंक की इच्छा के अनुसार भंजाया जा सकता है, तो वो है केटी शाह। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 77। क्वेश्चन नंबर 77 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य का नीति निर्देशक तत्व नहीं है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, वैज्ञानिक मनोदशा को बनाए रखना। ठीक है, क्लियर है? चलिए, वैज्ञानिक मनोदशा को बनाए रखना फिर है क्या अगर नीति निर्देशक तत्व का नहीं है तो? ठीक है, ये एक मौलिक कर्तव्य है। क्या है? मौलिक कर्तव्य है। अगर हम बात मौलिक कर्तव्य की करते हैं तो ये किसमें है? भाग चार के क में, और अनुच्छेद इक्यावन क में जोड़ा गया है। और कब? बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में। और किसकी अनुशंसा पे? सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पे। तो ये सब चीज़ याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 78। क्वेश्चन नंबर 78 कह रहा है कि संविधान के अनुसार किसी भी राज्य सरकार का कानूनी सलाहकार कौन होता है? तो अगर राज्य सरकार का पूछे तब महाधिवक्ता हो जाएगा, ठीक है, लेकिन अगर केंद्र सरकार का पूछे तब महान्यायवादी हो जाएगा, ठीक है। अगर हम महाधिवक्ता की बात करते हैं तो ये किस में? अनुच्छेद 165 में, ठीक है। और यही जो होता है वो राज्य का सर्वोच्च होता है, महान्यायवादी जो होगा वो केंद्र का सर्वोच्च होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 79। क्वेश्चन नंबर 79 कह रहा है कि निम्न में से कौन कोई विशेष दल वित्तीय कोई विशेष बिल वित्तीय बिल है या नहीं का निर्धारण कौन करता है? तो ये लोकसभा के अध्यक्ष करते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। देखिए, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 117 का 1 और 117 का 2 में ही वित्त विधेयक का उल्लेख किया गया है। क्लियर है? अब वित्त विधेयक को राष्ट्रपति के सहमति के बाद ही लोकसभा में पेश किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 80। क्वेश्चन नंबर 80 कह रहा है कि भारत का योजना आयोग मतलब प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया क्या है? तो प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया क्या है? एक सलाहकार बोर्ड है, यानी ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। और इसका गठन कब? 15 मार्च 1950 को केसी नियोगी की अध्यक्षता वाली समिति के रिपोर्ट के अनुसार, ठीक है। और फिर इसको 1 जनवरी 2015 को इसके जगह पे क्या लेके आया गया? नीति आयोग को लेके आया गया, national institute for transforming India. और जिसके अध्यक्ष कौन होते हैं? प्रधानमंत्री। और अभी इसके उपाध्यक्ष कौन है? राजीव कुमार। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 81। क्वेश्चन नंबर 81 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय नियोजन का एक उद्देशिका नहीं है? तो भारतीय नियोजन का एक उद्देशिका नहीं है जनसंख्या वृद्धि, पॉपुलेशन ग्रोथ, यानी ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर है। देखिए, नियोजित आर्थिक विकास की अगर हम बात करते हैं तो भारत में नियोजित आर्थिक विकास का प्रारंभ कब हुआ था? उन्नीस सौ इक्यावन में प्रथम पंचवर्षीय योजना के साथ में ही प्रारंभ हुआ था, ठीक है। अगर हम बात करते हैं नियोजित अर्थव्यवस्था की तो एक और चीज याद रखिएगा, एक नाम याद रखिएगा, एम विश्वेश्वरैया। इन्होंने भारत के लिए एक नियोजित अर्थव्यवस्था नामक एक पुस्तक की भी रचना की थी। तो ये बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है कि भारत के लिए एक नियोजित अर्थव्यवस्था नामक पुस्तक की रचना किसने की थी, तो उनका नाम था एम विश्वेश्वरैया। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 82। क्वेश्चन नंबर 82 कह रहा है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मानव विकास रिपोर्ट बैंक के द्वारा आधिकारिक रूप में किए जाने वाला एक वार्षिक नहीं, ये बैंक के द्वारा नहीं किया जाता है, ये जनरली किया जाता है यूएनडीपी के द्वारा, मतलब संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के द्वारा ये किया जाता है। ठीक है, और सबसे पहले अगर भारत में पूछ दे कि भारत में प्रथम राज्य कौन है जो मानव विकास सूचकांक जारी किया था, तो वो है मध्य प्रदेश एमपी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आबिद हुसैन समिति का संबंध है। तो आबिद हुसैन समिति का संबंध किससे है? लघु उद्योग सुधार से है, यानी ऑप्शन नंबर बी से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 84, Lal Bahadur Shastri academy of administration. Lal Bahadur Shastri academy of administration को हम लोग क्या बोलते हैं? लवासना बोलते हैं, L B S N A A. ठीक है, तो इसका मसूरी में है, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो सही हो जाएगा। ये होता क्या है एक्चुअली, जितने भी जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट बनते हैं, मतलब जो आईएएस ऑफिसर होते हैं, इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस के ऑफिसर्स, उनकी ट्रेनिंग की जो करवाई जाती है लवासना में। और जो आईपीएस होते हैं, ठीक है, इंडियन पुलिस सर्विस जो होता है, उसका करवाया जाता है कहाँ? हैदराबाद में एक है सरदार वल्लभ भाई पटेल राष्ट्रीय पुलिस अकेडमी, उसमें करवाया जाता है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 85। क्वेश्चन नंबर 85 कह रहा है कि भारत में कलेक्टर पद का सृजन कब हुआ था? तो भारत में कलेक्टर पद का सृजन कब हुआ था? 1772 ईस्वी में। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है मुर्जा जफरबादी और मेहसाना किस जानवर की प्रजातियां हैं? तो ये भैंस की प्रजातियां हैं। ठीक है, साथ ही साथ और कुछ आप याद रखिएगा, सूरती, भदाबरी, संभलपुरी, ये सब भैंस की प्रजातियां हैं। ठीक है, अगर हम मुर्जा मुर्दा मुर्रा जफरबादी की बात करते हैं तो ये क्या है? ये ऐसा भैंस है जिसके सफ़ेद निशान नवचंद्र के नाम से जाना जाता है। मतलब सिंपल सा कहने का मतलब है ये जो जफरबादी है, मुर्रा और जफरबादी, तो मुर्रा जो है वो विश्व की सबसे अच्छी भैंस की दुधारू नस्ल है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 87, ड्रिप सिंचाई की तकनीक कहाँ से आई है? तो ड्रिप सिंचाई की तकनीक आई है इजराइल से। और होता क्या है ये ड्रिप सिंचाई? ड्रिप सिंचाई का सिंपल सा कहने का मतलब है कि ड्रिप सिंचाई एक ऐसा सिंचाई का तकनीक है जिसमें पानी का बहुत ज़्यादा बचत किया जाता है। तो पानी का बचत कहाँ किया जाएगा? जहाँ पानी की उपलब्धता कम रहेगी। तो ड्रिप सिंचाई का उपयोग वहीं किया जाता है जहाँ पानी की उपलब्धता कम रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 88। क्वेश्चन नंबर 88 कह रहा है कि विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून को मनाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। और सबसे पहले कब मनाया गया था? 1974 में मनाया गया था सबसे पहले विश्व पर्यावरण दिवस। अगर हम बात 12 जून की कर लेते हैं तो 12 जून को मनाया जाता है विश्व बाल श्रम निषेध दिवस, बाल श्रम निषेध दिवस। 5 अप्रैल की अगर हम बात करते हैं तो 5 अप्रैल को मनाया जाता है राष्ट्रीय समुद्री दिवस।
और सात जुलाई को मनाया जाता है क्या? कैप्टन विक्रम बत्रा का शहादत दिवस मनाया जाता है सात जुलाई को। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 89। क्वेश्चन नंबर 89 कह रहा है कि निम्न में से कौन सी भारत की पहली स्वदेश में निर्मित मिसाइल है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पृथ्वी। पृथ्वी जो है वो भारत में सबसे पहले स्वदेश में निर्मित मिसाइल है और ये जमीन से जमीन पर मार करने वाला एक बैलिस्टिक मिसाइल है। ठीक है, अगर हम बात त्रिशूल की कर लेते हैं तो त्रिशूल जो है वो जमीन से हवा में मार करने वाला है और आकाश भी जो है वो भी जमीन से हवा में मार करने वाला एक प्रक्षेपास्त्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 90। क्वेश्चन नंबर 90 है, सबसे बड़ा पक्षी जो अभी भी उपलब्ध है वो क्या है? तो वो है शुतुरमुर्ग, यानी ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर है। अब मेनली ये कहाँ पाया जाता है? ये अफ्रीका में पाया जाता है और इसका वेट इतना होता है कि ये पक्षी होने के बावजूद भी उड़ नहीं पाता अपने भारी वजन होने के कारण। ठीक है, लेकिन सबसे दौड़ने वाले में अगर पूछा तो सबसे तेज दौड़ने वाला पक्षी है शुतुरमुर्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 91। देखिए क्वेश्चन नंबर 91 रीजनिंग का क्वेश्चन है। इसको सॉल्व करने का देखिए तरीका मैं बता देता हूँ एक को कि ये पहले वाले दोनों को मतलब 17 प्लस एट और ये थर्ड वाले से डिवाइड कर दीजिएगा अपॉन में 5, तो आ जाएगा 25 अपॉन में 5। इसी तरह से दूसरा को कीजिएगा 13 plus seven divided by five is equal to, इसी तरह से इसको सॉल्व करने के लिए आपको करना होगा 10 plus six divided by four, तो आंसर आ जाएगा 4, यानी ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 92। देखिए क्वेश्चन नंबर 92 कह रहा है कि भरा हुआ भाग, तो टोटल भाग यहाँ 9 है, अब भरा हुआ भाग कितना है 3 है, तो थ्री बाई नाइन हो जाएगा। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी तीन नौ। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 93। क्वेश्चन नंबर 93 है कि पासे के आकार को बताने के लिए किस आकृति का उपयोग किया जाता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है घन आकृति का उपयोग किया जाता है पासे के आकार बताने के लिए। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है 94। 94 में अगर आप त्रिभुज काउंट करना है कि इस नीचे दिए गए चित्र में कितने त्रिभुज हैं, तो 94 में अगर आप त्रिभुज को काउंट कीजिएगा तो वो कितना हो जाएगा, 22 से अधिक होगा, तो ये 22 से अधिक होगा इसका आंसर। फिर है क्वेश्चन नंबर 95। 95 वो है, ये सब रीजनिंग का बहुत ईजी इजी क्वेश्चन है। आपको क्या है वेन आरेख से देख के छाट लेना है कि इसमें से कौन फुटबॉलर है नहीं है। कभी पूछ देगा फुटबॉलर है, हॉकी भी है लेकिन क्रिकेट नहीं खेलता हो, तो इस टाइप से क्वेश्चन आपको करना है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C. Next question है क्वेश्चन नंबर 96। इसमें कौन सा आप प्रतिस्थापित करेगा? 96 का जो आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
नेक्स्ट है 97। 97 कह रहा है कि निम्नलिखित चित्रों में से एक ही पासे की तीन विविध स्थितियां दिखलाई गई हैं, तो लाल पृष्ठ के विपरीत कौन सा रंग होगा। देखिए ये जिनको आता है उनके लिए तो बड़ा आसान है, नहीं आता है तो मैं बता देता हूँ क्या करना होगा। देखिए लाल के विपरीत पूछ रहा है, लाल है किसमें, इसमें है, ठीक है, और इसमें काला भी है और हरा भी है। अब आपको या तो काला वाला एक ले लेना होगा या हरा वाला लेना होगा। देखिए यहाँ भी काला है, यहाँ भी काला है, तो पहले इसको लिख दीजिए काला, और क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लिखिएगा, काला के बाद सफ़ेद और सफ़ेद के बाद पीला। और यहाँ से भी काला के नीचे काला लिखिए, इसको भी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लिखिए हरा, और यहाँ लिखिए लाल। तो लाल के जस्ट सामने कौन हो गया, पीला। तो इसका आंसर, सही आंसर क्या हो जाएगा, पीला। ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 98। क्वेश्चन नंबर 98 कह रहा है कि पावर ऑफ 18 का लॉन्च निम्न में से किस सोशल मीडिया साइट के द्वारा किया गया है। तो ये ट्विटर के द्वारा किया गया था। ये देखिए है क्या, ये अभियान चलाया गया था 2019 में जब आम चुनाव थे। तो 2019 में जब आम चुनाव था उसी में सार्वजनिक विमर्श में योगदान करने के लिए, युवाओं को प्रोत्साहित करने के लिए हैशटैग पावर ऑफ 18 लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 99 कह रहा है कि वर्ष 2024 के ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों की मेजबानी निम्नलिखित में से किस देश के द्वारा आयोजित की जाएगी। तो यह फ्रांस के द्वारा आयोजित किया जाएगा, तो इसका ऑप्शन नंबर बी है, यह फ्रांस की राजधानी पेरिस में खेला जाएगा, ठीक है। अगर हम बात कर लेते हैं 2020 की ओलंपिक की, तो 2020 का जो ओलंपिक था वो जापान के टोक्यो में प्रस्तावित था, लेकिन कोरोना महामारी के कारण अब वो कब कर दिया गया है, 2021 में उसको कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 100। निम्नलिखित में से किसने आईपीएल के इतिहास में 100 मैच जीतने वाले पहले कप्तान होने का गौरव हासिल किया है? तो not other than Mahendra Singh Dhoni. तो ऑप्शन नंबर ये जो हो जाएगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये आईपीएल से आप लोगों को पता ही होगा कि ये चेन्नई सुपर किंग की टीम्स की तरफ से खेलते हैं। और आईपीएल की शुरुआत कब हुई थी? आईपीएल की शुरुआत हुई थी 2008 में। क्लियर है? तो ये था हमारा आज का वीडियो। आप पहले आप लोग क्या कीजिएगा कि जाके लिंक से ग्रुप में अगर ज्वाइन है तब तो ठीक है, बहुत सारे लोग ज्वाइन है ग्रुप में, अगर नहीं ज्वाइन है तो आप जाके ग्रुप में ज्वाइन कर लीजिए और वहाँ से आप pdf डाउनलोड कर लीजिए, उसके बाद खुद से अटैम्प्ट कीजिए, उसके बाद आप क्वेश्चन वीडियो देखिए कितना मार्क्स आता है मैच कीजिए। साथ ही साथ जो वीडियो में मैं और ऑप्शंस के बारे में और उससे रिलेटेड जो चीज़ जानकारी देता हूँ, अगर आपको पता है तो ठीक है, नहीं है तो आप उसी कॉपी में बगल में नोट डाउन कर लीजिए और उसको फिर बाद में रिवाइज कर लीजिए, ठीक है। तो और आप लोग अपना कमेंट करके मार्क्स मुझे बता दीजिए कि कितना मार्क्स आप लोगों का आ रहा है। साथ ही साथ बहुत सारे लोगों का क्यूरीज ये था कि सर ये वीडियो अपडेटेड रखिए, मतलब डेली आप वीडियो डालिए। तो हाँ, मैं उन लोगों को बता रहा हूँ, अब आप लोगों को ये जो platform का volume 2 का है ये वीडियोज आप लोगों को डेली एक एक सेट मिल जाएगा। नेक्स्ट अगर volume 3 भी आता है तो वो भी आप लोगों को इसी तरह से प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। क्लियर है? चलिए, थैंक्स फॉर वॉचिंग।